Hello guys, welcome to this video और मेरा नाम है amantrivedi. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 60 days study plan for SSC CHSL 2019। आप में से सब लोगों को पता है SSC CHSL 2019 का जो एग्जाम है वो आपका अगस्त में शेड्यूल हो गया है, यानी कि ssc ने आपकी डेट्स आपके रिलीज कर दी हैं एंड दे हैव डिसाइडेड कि एग्जाम आपका अगस्त में होगा। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप में से जिन बच्चों का वो पेपर रह गया है वो लोग इस पेपर के लिए कैसे तैयारी करें और क्या कुछ उन्हें पढ़ना है, कैसे कैसे पढ़ना है, इन सभी चीज़ों के बारे में आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। बिफोर we start मैं आपको unacademy Plus पे आने वाले नए बैच के बारे में बताना चाहता हूं। This is starting from June 15, 15 जून से ये बैच शुरू हो रहा है और इसमें आपके ये सारे टीचर्स सारे के सारे सब्जेक्ट्स कवर करने वाले हैं। जितने भी इंग्लिश के आपके टॉपिक्स हैं, इंग्लिश, मैथ्स, रीजनिंग, जीएस, जितने भी टॉपिक्स हैं सारे ही कवर होने वाले हैं by all the top educators on Unacademy. अगर आप इसमें सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो आप मेरा रेफरल कोड AMANT का इस्तेमाल कर सकते हैं, जिससे आपको 10% डिस्काउंट मिलेगा and you can watch all the courses on Unacademy. तो 12 महीने का सब्सक्रिप्शन 5400 रुपीज में आप ले सकते हैं। उसके बाद सारे के सारे बैचेस को देख पाएंगे। अगर आपको फर्दर डिस्काउंट चाहिए या कोई भी अगर क्वेरी है तो आप मुझे इस नंबर पे व्हाट्सएप कर सकते हैं, जिससे आप, अ, को बैच के बारे में कोई भी जानकारी चाहिए तो आप पूछ सकते हैं। ठीक है, so do take this subscription. उसके बाद आप सारे के सारे कोर्सेज देख पाएंगे। मेरे और सारे कोर्सेज कौन से आने वाले हैं, जून इंग्लिश का पूरा बेसिक टू ग्रामर का बेसिक टू एडवांस बैच चल रहा है हमारा जून महीने में। इसके अलावा एरर डिटेक्शन का बैच है 1 जून से चल रहा है, सेंटेंस इंप्रूवमेंट का बैच 8 जून से चल रहा है, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन का बैच 15 जून से शुरू है एंड इडियम्स एंड फ्रेजेस का बैच 23 जून से शुरू हो रहा है। तो इन सारे बैचेस के में एनरोल करने के लिए आपको सब्सक्रिप्शन लेना होगा और सब्सक्रिप्शन लेने के लिए आप मेरा ये रेफरल कोड यूज कर सकते हैं। तो चलिए बात शुरू करें आज के हम अपने टॉपिक के बारे में, जो कि है आपका strategy for SSC CHSL 2019। क्या कुछ हमें इसमें पढ़ना है और कैसे तैयार करना है, इसके बारे में हम बात करेंगे। तो देखिए, सबसे पहले बात करें कि हम पहले ये जाने कि हम अपना गोल सेट कर लेते हैं कि हमारा गोल क्या है, हमारा एम क्या है और हम किस एग्जाम को दिमाग में रख के किस एग्जाम को तैयार कर रहे हैं, पहले हम ये जान लेंगे। ठीक है, तो सबसे पहला काम आपका क्या होना चाहिए कि आप अपना टारगेट डिसाइड कर लीजिए। आपका टारगेट क्या है? आपका टारगेट है आपका SSC CHSL 2019 का एग्जामिनेशन, राइट। आपका SSC CHSL exam आपका टारगेट है और एग्जाम की डेट आपकी क्या है, सेवनटीन्थ ऑफ अगस्त 2020, ये आपके एग्जाम की डेट हो जाती है। तो 17 अगस्त 2020 को आपका एग्जाम है और आप जब ये वीडियो देख रहे हैं तो अराउंड आपका 12 जून हो चुका है। तो आपके पास मोटा-मोटी 60 दिन बचते हैं एग्जाम को तैयार करने के लिए और उन 60 दिनों में आपको तैयारी कैसे करनी है, कैसे क्या पढ़ना है, इसके बारे में हम बात करेंगे। तो हमारा सबसे पहला काम हो गया गोल सेटिंग कि हम SSC CHSL exam के लिए तैयार करने हैं। देखिए, गोल सेटिंग एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है फॉर दोज एस्पायरेंट्स जो कि कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं। अगर आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं फॉर एग्जांपल SSC CHSL या SSC cgl की, और आपका कोई गोल सेट नहीं है कि आपका एग्जाम इस तारीख को है, तो आपकी तैयारी में वो जोश नहीं आ सकता, आपकी तैयारी में वो एक, एक जो एंथुजियाज्म होना चाहिए वो नहीं आता है कभी भी, क्योंकि आप बहुत ही रिलैक्स्ड रहते हैं, आपको लगता है चलो ठीक है जब एग्जाम होगा तब कर लेंगे। नहीं, आप तैयार रखिए, आप अपने पूरा एक कैलेंडर बना लो 60 दिनों का और उसमें से एक एक दिन क्रॉस करते हुए जाओ कि हम आज के दिन ये पढ़ने वाले हैं, और आपका पूरा प्लान होना चाहिए। अगर आपका प्लान में कुछ छूट रहा है तो आपको गिल्ट होना चाहिए कि आज मैंने ये चीज़ नहीं पढ़ी है, ये गलत किया है मैंने, तो आपको ये चीज़ें पता लगनी चाहिए। जब तक आप ये रियलाइज नहीं करेंगे कॉम्पिटिटिव एग्जाम आसानी से क्लियर नहीं होंगे। कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए आपको बहुत ज़्यादा लगन, बहुत ज़्यादा एस्पिरेशन, बहुत ज़्यादा पैशन, आपको, अ, कंसिस्टेंसी, परसिस्टेंसी सब कुछ चाहिए होता है। इसलिए आप एक गोल सेट करिए, 17 अगस्त का आपका पेपर है, उसके पहले पहले आपको सारी तैयारी करनी है। कैसे करनी है इस पे बात करते हैं, ठीक है। So the next thing is planning. हमें एक प्लानिंग की आवश्यकता होती है कि हम एक प्लान कर पाए अच्छे से कि कैसे हमें तैयार करना है। So the planning is that कि how to achieve the target, हम टारगेट को अचीव कैसे करें। तीन चीजें चाहिए उसके लिए। एक तो प्रॉपर प्लानिंग होनी चाहिए हमारी, एक शेड्यूल्ड Study हो आपकी, प्रॉपर प्लान कर लिया आपने कि मुझे ये पढ़ना है, फिर आप शेड्यूल्ड Study जरूर करिए और राइट स्ट्रैटेजी जरूर फॉलो करिए। यानी कि आप पढ़ रहे हैं तो सही डायरेक्शन में हम पढ़ रहे हैं या नहीं पढ़ रहे हैं, ये भी जरूरी है। अगर हम सिर्फ पढ़ते जा रहे हैं और हमारी डायरेक्शन सही नहीं है तो भी काम नहीं चलेगा। डायरेक्शन सही होनी चाहिए, हमारा जो उद्देश्य, हमारी जो दिशा है वो सही होनी चाहिए। और शेड्यूल्ड Study करिए। शेड्यूल्ड Study का मतलब आप टाइम डिसाइड करिए कि आप कितने बजे से क्या करने वाले हैं, आप 2 बजे से 3 बजे तक क्या करने वाले हैं, आपके प्लान में ये चीज होनी चाहिए। मैं मानता हूं कि प्लान आपका 100% फॉलो नहीं होता, लेकिन कोई बात नहीं, 100% प्लान फॉलो होने के लिए बनता भी नहीं है कभी। आप एटलीस्ट प्लान करिए कि मैं इतना इतना करूंगा और फिर उसमें आप काम करिए कि इतना हो पाएगा, जितना हो पाएगा वो ठीक है, जो नहीं हो पाएगा वो अलग की बात है, लेकिन कम से कम आप पहले प्लान करना शुरू करिए, ठीक है। तो एक शेड्यूल बनाइए, और कैसे शेड्यूल बनाना है इस पे भी हम बात करेंगे इसी वीडियो में। तो देखिए शेड्यूल आपको कैसे बनाना है, Study शेड्यूल पे सबसे पहले बात कर लेते हैं। Study शेड्यूल बनाने के लिए आप क्या करना है, आपको पहले तो एक, एक Study शेड्यूल बनाइए अपने कन्वीनियंस के अकॉर्डिंग। कन्वीनियंस इसलिए कह रहा हूं क्योंकि आप में से होता क्या है हमारे साथ में कि हम शेड्यूल जब बनाने बैठते हैं तो हम एक बहुत ही स्ट्रिक्ट शेड्यूल बना लेते हैं और ऐसा हम भूल जाते हैं कि मैं ही हूं बेटा, वो जो शेड्यूल बना रहे हो वो तुम अपने लिए बना रहे हो, वो किसी पड़ोसी के लिए नहीं बना रहे हो। जब तुम वो शेड्यूल अपने लिए बना रहे हो तो पहले अपने आप को देखो कि तुम अभी क्या करते हो। मान लीजिए अभी आप पढ़ते हैं 4 घंटे इन अ डे और आप शेड्यूल बनाने बैठते हैं तो आप शेड्यूल बना लेते हैं 10 घंटे का इन अ डे। तो कहीं से पॉसिबल है इतना बड़ा ट्रांजिशन एक दिन में? अगर कर भी लिया तो मैक्सिमम वो 3-4 दिन टिकेगा, उसके छठे दिन चौ-, पांचवें दिन वो अपने आप धरा रह जाएगा।
That makes no sense. जब आप शेड्यूल बनाइए अपनी कन्वीनियंस के अकॉर्डिंग बनाइए। कन्वीनियंस बहुत सारी चीज़ें हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे आप, आपके जो भी घर की परिस्थिति है, आप जहाँ पर रहते हैं वहाँ पे दिन में बहुत शोर होता है, तो आप दिन में नहीं पढ़ सकते, आप नाइट स्टडी करिए, राइट, आप रात भर पढ़िए। अगर आप रात में नहीं पढ़ सकते हैं तो आप रात में नहीं पढ़ सकते तो दिन में पढ़िए, लेकिन पढ़ना पड़ेगा क्योंकि कॉम्पिटिटिव एग्जाम निकालना है तो पढ़ना तो पड़ेगा ही पड़ेगा। तो अपनी कन्वीनियंस के अकॉर्डिंग एक शेड्यूल बनाओ और उसको स्टिक करो। शेड्यूल जरूर बनाओ। आप में से जो भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो और अगर शेड्यूल नहीं बनाओगे तो काम नहीं बनेगा। Schedule is very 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 important. Schedule बहुत जरूरी है। शेड्यूल बनाइए कि कितने बजे आप क्या काम करने वाले हैं, उसी से आपकी प्रोडक्टिविटी बढ़ती है। अगर आप शेड्यूल बिना शेड्यूल के काम करेंगे तो कोई उससे प्रोडक्टिविटी नहीं आती है, आप बस करते जा रहे हैं, करते जा रहे हैं, करते जा रहे हैं। That makes no sense. आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, आप प्रॉपर प्लानिंग के साथ काम करेंगे कि आपका जैसे 9 बज रहा है तो 9 से 10 बजे तक आपने क्या करना है आपको पता होना चाहिए। कभी-कभी नहीं हो पाएगा, मैं जानता हूं रोज नहीं हो पाएगा वो शेड्यूल फॉलो, लेकिन अगर मैंने एक शेड्यूल बनाया जिसमें मैंने 6 आवर्स स्टडी रखा हुआ है, वो मेरा 80 टू 90% भी फॉलो हो गया ना, that will be more than enough. और जब शेड्यूल बनाइए तो उसमें आप हर चीज, हर एक्टिविटी के लिए टाइम रखिए। फॉर एग्जाम्पल अगर आप मोबाइल चलाते हैं या अगर आप मूवीज देखने के बहुत शौकीन हैं तो मूवी के लिए आप 1 घंटा रख दीजिए, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। 24 घंटे हैं आपके पास। अगर 1 घंटा रख के अगर आपका माइंड फ्रेश होता है मूवी देखने से और उसके बाद आप बेहतर तरीके से कॉन्सेंट्रेट कर पाते हैं तो there is no harm in it. अगर आपको गर्लफ्रेंड से बात करनी है तो उसके लिए भी टाइम रख दीजिए कि 1 घंटा करेंगे, उसके अलावा नहीं करेंगे। अगर बिना टाइम के करोगे तो करते रहो फिर, ठीक है। और जिनकी है नहीं वो लोग इधर उधर कोशिश करने के लिए भी अगर टाइम निकालना चाहते हैं तो फिर 1 घंटा उसके लिए डिवोट कर दो, इसके अलावा टाइम नहीं निकालना है इधर उधर। बात समझ में आ रही है? तो टाइम आप डिसाइड करो कि इतने से इतने बजे तक हम करेंगे, ठीक है। आप उसके ऑनलाइन आने का टाइम पता कर लो, उसी टाइम पे तुम भी ऑनलाइन आ जाओ। लेकिन ये नहीं करना है कि दिन भर ऑनलाइन आने का वेट कर रहे हैं और हमारी पढ़ाई इधर के उधर धरी हुई है। समझ में आ रही है बात? तो पढ़ाई को हमें अपनी हैम्पर नहीं होने देना है, क्योंकि बेटा जब नौकरी मिलेगी तो ही आगे कहानी बढ़ेगी, नौकरी नहीं मिलेगी तो तुम करते रहना ऑनलाइन इंतजार, वो कहीं और ही इंतजार हो जाएगा। समझ में आ रही है बात? इसलिए स्टडी शेड्यूल प्रॉपर बनाइए कि मुझे इतने बजे से इतने बजे, इतने बजे से इतने बजे ये करना है। उसमें आपका प्रॉपर टाइम होना चाहिए कि मान लीजिए अगर मुझे कुछ और काम करना है, मुझे पबजी खेलना है, मूवी देखना, उसके लिए भी टाइम रख दो। क्योंकि अगर आप देखो यार, आपने पढ़ा है, आपने वो पढ़ा है ना कि गर्मियों में जब वायर होते हैं हमारे तो बहुत ज़्यादा उनमें थोड़ा सा टेंशन नहीं दिया जाता, इस तरीके से बनाए जाते हैं, क्योंकि अगर टेंशन दोगे ना तो टूट जाएगा। तो टेंशन नहीं देना हमें, नॉर्मल पहले ईजी से शुरू करना है। जैसे जैसे हम अपने आप सुधरते जाएंगे, हमारी हरकतें सुधरती जाएंगी, हम बेहतर होते जाएंगे, हम स्ट्रेन देना शुरू करते जाएंगे, क्योंकि तब तक हमारा शरीर, तब तक हमारा रूटीन इस बात के लिए तैयार हो चुका होगा। समझ में आई बात?
तो शेड्यूल बनाना है और उससे स्टिक रहना है, यानी कि उससे हमें लगे रहना है, उस शेड्यूल को फॉलो जरूर करना है। अगर आप फॉलो नहीं कर रहे हो तो कोई मतलब नहीं है कितने भी शेड्यूल बना लो और पता नहीं कितने आपने बनाए होंगे। समझ में आ गई बात? तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, मैंने इंपॉर्टेंस ऑफ शेड्यूल आपको बताई है। मैं आपको बनाने में भी शेड्यूल मदद करूंगा कि कैसे बनाना है। तो शेड्यूल बनाने के लिए सबसे पहला काम, अपने दिन को चार भाग में डिवाइड कर लीजिए, morning, afternoon, evening and night. चारों भाग में डिवाइड कर लो और आप चारों भाग के लिए एक टास्क डिसाइड कर लो कि कब तुम्हें क्या करना है। जैसा जो भी टाइम होगा उस हिसाब से आप डिसाइड करो कि इतने बजे मुझे क्या करना है और इस टाइम मुझे क्या करना है। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले मॉर्निंग शेड्यूल की बात करें कि मॉर्निंग में आपका शेड्यूल क्या होना चाहिए। अगर आप जब सुबह उठ रहे हैं तो आपका शेड्यूल क्या होना चाहिए, क्या आप टारगेट करके पढ़ाई करेंगे। तो सबसे पहला काम आप करेंगे मॉर्निंग का, दो काम आपको करने हैं। मॉर्निंग को दो भाग में बांट लीजिए, एक तो हो गया वोकैबुलरी और दूसरा हो गया जीएस। ठीक है, मॉर्निंग को आप दो भाग में बांट सकते हैं, एक हो जाता है आपका वोकैबुलरी, दूसरा हो जाता है आपका जीएस का स्टैटिक पार्ट। ठीक है, देखिए <clears throat> स्टैटिक और करंट दोनों में आपको बता दूंगा कब कौन सा सेक्शन पढ़ना है इसके बारे में भी। ठीक है, टाइम आपको कितना देना है, एक घंटा आप वोकैबुलरी के लिए दे दीजिए और एक से दो घंटा जितना आपके लिए कन्वीनियंट हो उतना आप टाइम जीएस को दे दीजिए। ठीक, सोर्सेज आपको क्या लगाने हैं, आपको मेरे कोर्सेज लगाने हैं वोकैबुलरी के लिए, आप वो इस्तेमाल कर सकते हैं। एमबी पब्लिकेशन से पढ़ना है आप उससे पढ़ लीजिए, आपको नीतू सिंह से पढ़ना है, सॉरी एक सेकेंड, हाँ आपको नीतू सिंह से पढ़ना है आप इससे पढ़ लीजिए, आपको एसपी बख्शी से पढ़ना है आप इससे पढ़ लीजिए। ठीक है, कोई भी इनमें से सोर्स उठाइए और इससे फॉलो करिए। वोकैबुलरी के लिए आप लोग word power made easy by Norman Lewis को भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आई बटन में मैंने लिंक दिया है, पूरी प्लेलिस्ट है, सेशन वन से लेकर सेशन 46 तक कंप्लीट है, तो पूरी वोकैबुलरी आप वहां से भी तैयार कर सकते हैं। ठीक, और जीएस के लिए आपको क्या करना है, आपको लूसेंट पढ़नी है और किरण प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पढ़ने हैं। ये शेड्यूल मैं जीएस का उनके लिए बता रहा हूं जो लोग किसी टीचर से नहीं पढ़ते। अगर आप टीचर से पढ़ते हैं तो आप अपने नोट्स का इस्तेमाल करिए और प्रीवियस ईयर एमसीक्यूज जरूर लगाइए, अगर वो नहीं लगाएंगे तो काम नहीं बनेगा। ठीक है, तो मॉर्निंग में हमें सबसे पहला उठने का काम मेरा ये होना चाहिए कि वोकैबुलरी की जो मेरी बुकलेट है वो मेरे सर के पास हो। मैं जब सुबह उठूं तो सबसे पहला पहले, पहले मेरी नज़र वोकैबुलरी पे होनी चाहिए, मैसेजेस पे नहीं होनी चाहिए, व्हाट्सएप पे नहीं होनी चाहिए। ठीक है, सबसे पहला काम आप क्या करते हैं, मोबाइल चेक करते हैं, वो गलत है, वो एटीट्यूड गलत है, वो इस पूरी तरीके से जो अप्रोच है वो गलत है, रॉन्ग है। सबसे पहला काम आपका होना चाहिए कि आप वोकैबुलरी को रिवाइज करें, इसके साथ साथ जीएस के लूसेंट या फिर किरण से एमसीक्यूज को भी सॉल्व करें। मैं सारा आपको स्टेप बाय स्टेप बता दूंगा आपको क्या करना है और 100% गारंटी की आपको सफलता, आपको गारंटी देता हूं सफलता की, अगर आप इसे एक्चुअली में फॉलो करते हैं तो।
ये काम आप कर लोगे। इसके बाद आपको क्या करना है, मॉर्निंग में अगर कोई भी आपको डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पोस्ट कर सकते हैं, मैं अगले वीडियो में आपको उन डाउट्स का जवाब भी दे दूंगा, नहीं तो कमेंट में भी मैं ज़्यादातर हर कमेंट का जवाब दे देता हूं, तो अगर आप कमेंट में भी पूछोगे तो मैं जवाब दे दूंगा। अगला काम आपको मॉर्निंग के बाद क्या करना है, आप एक घंटा न्यूज़पेपर को जरूर दीजिए, क्योंकि देखिए न्यूज़पेपर के बहुत सारे फायदे हैं। मैं ये नहीं कहूंगा कि आप न्यूज़पेपर में वोकैबुलरी निकालिए, नहीं, क्योंकि आपका एग्जाम है, आपके पास इतना टाइम नहीं है, आप वोकैबुलरी निकालने वाला काम छोड़ सकते हैं। लेकिन बेटा सिर्फ पढ़ो। <clears throat> अगर आप सिर्फ पढ़ोगे भी ना तो आप कई सारे शब्दों से आपकी रीडिंग स्किल डेवलप होगी, आप कई सारे शब्दों से रूबरू होगे, आपको नई नई चीज़ें पता चलेंगी। तो न्यूज़पेपर पढ़िए। और कौन सा न्यूज़पेपर पढ़ना है तो भाई आपको टाइम्स ऑफ इंडिया अच्छा लगता है आप वो पढ़ लीजिए, आपको द हिंदू समझ में आता है आप द हिंदू समझ लीजिए, आपको इंडियन एक्सप्रेस समझ में आता है आप इंडियन एक्सप्रेस समझ लीजिए, आपको हिंदुस्तान टाइम्स समझ आता है हिंदुस्तान टाइम्स समझ लीजिए, आपको लाइव मिंट समझ में आता है आप वो समझ लीजिए, आपको जो अखबार समझ में आता हो वो अखबार आप उठा के पढ़िए, लेकिन अखबार पढ़िए, क्योंकि आप में से ज़्यादातर लोग यही पूछते रहते हैं द हिंदू पढ़ना है कि नहीं पढ़ना है। अरे भाई द हिंदू पढ़ना है यूपीएससी वालों को। क्यों पढ़ना है? क्योंकि यूपीएससी कई बार डायरेक्ट द हिंदू से क्वेश्चन पूछ लेती है, तुम्हारा SSC कभी नहीं पूछती द हिंदू से डायरेक्ट क्वेश्चन, और अगर पैसेज आया भी है तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। द इंपॉर्टेंट थिंग इज कि आप रीड करें। आप जितना ज़्यादा रीड करेंगे आपकी उतनी ज़्यादा रीडिंग स्किल डेवलप होगी, और जितनी ज़्यादा आपकी रीडिंग स्किल डेवलप होगी आप उतनी ज़्यादा पी क्यू आर एस अच्छे से बना पाएंगे, उतने ज़्यादा आप क्लोज टेस्ट अच्छे से कर पाएंगे, और उतने ज़्यादा आप आर सी अच्छे से कर पाएंगे। और ये दो टॉपिक तो आपके chsl के प्री में आने ही आने हैं, तो आप एटलीस्ट इन दोनों सेक्शंस में अपना इंप्रूवमेंट इसी के थ्रू कर पाएंगे। <clears throat> समझ में आई बात? इसके अलावा if you have something else on the list you can skip newspaper reading till exam, till exams. यानी कि अगर आपको मान लो आपके, आपने अभी तक पिछले तीन चार महीने लॉकडाउन में फुल मस्ती काटी है और आपने कुछ नहीं किया है, बिल्कुल पढ़ाई लिखाई छोड़ दी थी, तो आप यहाँ पर अपने न्यूज़पेपर वाले सेक्शन को छोड़ सकते हैं और जीएस में मान लो रिवाइज करना है या कुछ और आपने डिसाइड किया हुआ कि नहीं ये मेरा छूट रहा है, तो आप वो काम भी कर सकते हैं। ठीक है, चलिए अगली बात आते हैं। But I would suggest you not to do that because, uh, uh, क्योंकि मेरा ये हमेशा स्ट्रिक्ट कहना होता है कि आप न्यूज़पेपर जरूर पढ़िए। जितना ज़्यादा न्यूज़पेपर पढ़ोगे उतना ज़्यादा तुम्हारी रीडिंग स्किल डेवलप होगी, उतना बेहतर तुम्हारी अंग्रेजी होती जाएगी। समझ में आई बात? अगली बात करते हैं आफ्टरनून शेड्यूल की। तुम्हारा मॉर्निंग शेड्यूल हो गया, उसके बाद तुमने न्यूज़पेपर पढ़ लिया, उसमें आप ब्रेकफास्ट वगैरह जो भी आपको करना हो आप वो कर लीजिए। आफ्टरनून शेड्यूल की अगर हम बात करें तो आपको क्या करना है, आप आफ्टरनून में आपको कुछ खास नहीं करना है, आप मॉक टेस्ट जरूर दीजिए। ठीक है, आप लोग मॉक टेस्ट देना शुरू करिए। डेली आप एक मॉक टेस्ट दे सकते हैं, कोई बुराई नहीं है, क्योंकि एग्जाम आपका सर पे आ चुका है। ठीक, और दो काम आपको करने हैं, पहला काम मॉक टेस्ट देना है, दूसरा काम मॉक टेस्ट की एनालिसिस करना है। ठीक है, दोपहर में सोने का काम छोड़ दो, ये गलत आदत है, सोना नहीं चाहिए दोपहर में। ठीक है, अगर सोते हो तो फिर मॉक टेस्ट दीजिए, मॉक टेस्ट दोगे तो आपको नींद नहीं आएगी, ठीक है, नींद उड़ जाएगी मार्क्स देख के। चलिए, तो मॉक टेस्ट दीजिए और मॉक टेस्ट के बाद मॉक टेस्ट की एनालिसिस जरूर करिए। मॉक टेस्ट कैसे देना है आपको? मॉक टेस्ट आपको एक घंटा मॉक टेस्ट देना है और उसके बाद आपको आधे घंटे से एक घंटे तक उसकी एनालिसिस करनी है। एनालिसिस मतलब क्या करनी है, रुकिए उस पर भी आते हैं। इसके पहले अगर आप बात करें वेबसाइट कौन से आप सोर्स से देंगे, तो आप unacademy का इस्तेमाल कर सकते हैं मॉक टेस्ट देने के लिए। unacademy के अलावा अगर आप कोई और ऐप इस्तेमाल करना चाहते हैं, there are plenty in the market, सभी अच्छे हैं, सब अच्छे हैं, ऐसा कुछ नहीं है। आप लोग पूछते हैं अक्सर कि सर मॉक टेस्ट किस वेबसाइट से दें, तो सारी ही वेबसाइट्स अच्छे मॉक टेस्ट बना रही हैं। unacademy पे आप भी मिल जाएगा आपको और बाकी जगहों पे भी मिल जाएंगे। आप कहीं से भी मॉक टेस्ट दीजिए, देर सम फेमस हैं जिनके बारे में आपको पता ही होगा, तो आप उनसे मॉक टेस्ट अवश्य दीजिए। जितना ज़्यादा मॉक टेस्ट दोगे आपकी तैयारी उतनी बेहतर हो होती जाएगी, ठीक है। और मॉक टेस्ट के अलावा आप ये काम ये कर सकते हो कि एक दिन आप मॉक टेस्ट दे लो और एक दिन आप प्रीवियस ईयर पेपर लगा लो पूरा। प्रीवियस ईयर पेपर में सबसे पहले आप cgl 2019 के पेपर लगा लीजिए। जितने भी cgl 2019 के पेपर हैं सारे ऑनलाइन अवेलेबल हैं, आपको वेबसाइट्स पे गूगल करना मिल जाएगा तुमको, उनको जरूर लगा लीजिए, क्योंकि उनसे तुम्हें सबसे ज़्यादा सबसे अच्छे तरीके से आइडिया लगेगा कि एग्जाम में कैसे क्वेश्चंस आएंगे, ठीक। और उसके बाद make proper notes of your mistakes, यानी आप जो गलतियां कर रहे हैं उनके प्रॉपर नोट्स बनाते हुए चलिए। मान लीजिए कि अगर आप, अगर आपने रीजनिंग करा और रीजनिंग में आपका जो फिगर, नम, फिगर काउंटिंग है वो गलत हो रहा है, दो बार तीन बार आपका गलत हो गया, तो आप इसको नोट करो कि आपको ये टॉपिक रिवाइज करना है, तो आप इस पे फोकस करिए। अगर मान लीजिए आपने क्वेश्चन किया और आपका इंडियन पॉलिटी का जीएस में सवाल गलत हो रहा है, तो आप इसे नोट करिए कि इंडियन पॉलिटी में प्रॉब्लम है आपको, ठीक है। इसी तरीके से आप पैराजम्बल का क्वेश्चन गलत हो रहा है तो आप नोट करिए पैराजम्बल को कैसे सॉल्व करना है। पैराजम्बल को बेस्ट तरीके से सॉल्व करने का तरीका आई बटन पे क्लिक करके आप वीडियो देख सकते हो, उससे समझ में आपको आएगा कि कैसे पैराजम्बल अप्रोच करते हैं। तो पॉइंट इस कि आप इस तरीके से आप, आप नोट्स बनाइए। मैथ्स में भी आप नोट्स बनाइए कि एडवांस मैथ्स का क्वेश्चन गलत हो रहा है या किसी भी सेक्शन का क्वेश्चन गलत हो रहा है, तो उसे नोट्स बनाते हुए चलो और उन नोट्स पे हम पूरा एनालिसिस करते हुए चलेंगे कि ये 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 टॉपिक्स हैं हमारे जो कि काम, जिनमें हमारी जो जो हमें बहुत सारा काम करना है। तो ये आपका आफ्टरनून शेड्यूल हो गया। सुबह का शेड्यूल मैंने बता दिया, आफ्टरनून का शेड्यूल बता दिया, और बीच में आपके पास प्लेंटी ऑफ टाइम है जिसमें आप अपनी एक्स्ट्रा एक्टिविटीज़ कर सकते हैं। जैसे कुछ लोग वर्कआउट करने के शौकीन है तो वर्कआउट आप कर सकते हो, या आपको और कुछ काम करना है, आपको बाहर घूमने जाना होता है, आप बाहर घूमने जा सकते हो, आपको बात करनी है फ़ोन पे, आप फ़ोन पे बात कर सकते हो, सोशल मीडिया यूज़ करनी है आप वो कर सकते हो, कोई मूवी निपटानी है, कोई वेब सीरीज़ का एक, एक, एक एपिसोड निपटाना है तो आप वो कर सकते हो।
तो आप देखिए इस तरीके का शेड्यूल बनाओगे तो कभी भी तुम बोर नहीं होगे कि पता चल रहा है मैं बहुत एक्स्ट्रा स्ट्रेन करोगे तो फिर स्ट्रेस होगा, एंजाइटी होगा, स्ट्रेस एंजाइटी होगा, आपकी पढ़ाई चली जाएगी। आपको वो नहीं करना है। मैंने आपको मॉर्निंग का शेड्यूल बताया 2-3 घंटे का, उसके बाद आपको आफ्टरनून का शेड्यूल बताया है 12 से बाद का। तो आपके पास बीच में प्लेंटी ऑफ टाइम है जिसमें आप अपना नहाओ, ब्रेकफास्ट करो, वर्कआउट करना है वो करिए, जो भी काम करना है आप वो करिए, और थोड़ा बहुत मेडिटेशन करना है कर लीजिए, योगा वगैरह करना है कर लीजिए, करिए जरूर। अगर ये सब नहीं करोगे तो उससे क्या होता है कि आप बहुत ही मोनोटोनस लाइफ हो जाती है, एंड मोनोटोनस से बोरिंग, बोरियत आती है, बोरिंग हो जाएगा तो फिर आपको दिक्कत होगा। बोरिंग नहीं होने देना है हमें। सबसे पहले आप मॉर्निंग में जो मैंने पढ़ा बताया वो पढ़िए, बीच में आपको मैंने जो एक्टिविटीज़ बताई आप योगा कर लीजिए, आप मेडिटेशन कर लीजिए, या फिर आप, आप वर्कआउट करना है वो कर लीजिए, बाहर घूमने जाना है वो देख कर लीजिए, किसी वेब सीरीज़ का एक एपिसोड निपटाना है वो कर लीजिए। बट हाँ, आप डिसिप्लिन रहिए। कहने का मतलब है डिसिप्लिन, यानी कि अगर आपने ये मॉक टेस्ट का टाइम 1 बजे का शेड्यूल किया हुआ है तो 1 बजे आप उसको लगाने बैठ जाइए। अगर नहीं करोगे तो फिर कोई फ़ायदा नहीं है। डिसिप्लिन्ड रहना बहुत ज़रूरी है हम लोगों के लिए, क्योंकि हम एक कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जहां पर हमारा बगल वाला हमसे अगर अच्छा करेगा तो वो आगे निकल जाएगा। हमें वो नहीं होने देना है, हमें बहुत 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 अच्छे तरीके से तैयारी करनी पड़ेगी। समझ में आई बात? ठीक, चलिए अगली बात करते हैं हम इवनिंग एंड नाइट शेड्यूल की। तो इवनिंग एंड नाइट शेड्यूल आपको कैसे बनाना है इस पे भी हम पूरी आपको मैं बात करता हूं कि इवनिंग का शेड्यूल कैसे बनाना, नाइट का शेड्यूल कैसे बनाना है। देखो एक, एक मैं एडवाइस आपको दे सकता हूं कि जैसे आपने जो आफ्टरनून शेड्यूल दिया तो यहां पर क्या हो सकता है आपके साथ कि आफ्टरनून के बाद भी आपके पास कुछ समय बच जाए, तो आप यहां पर ना सो सकते हो थोड़ा सा। ठीक, मैं ये आपको पर्सनल सलाह दे रहा हूं, यहां पर आप सो सकते हो, क्योंकि होगा ये, क्योंकि जो इवनिंग मैंने बात करी, इवनिंग में बहुत सारे डिस्टर्बेंस होते हैं, लाइक अक्सर पढ़ाई में उतना नहीं फोकस हो पाता है। मैं आपको एक पर्सनल बता रहा हूं, बाकी अगर आपके पास होता है, आपके लिए पॉसिबल होता है, आप कर सकते हो। अगर आपके लिए नहीं पॉसिबल है तो आप दोपहर में 1-2 घंटा सो जाओ, उससे ये होगा कि तुम रात में करीब 2 बजे 3 बजे तक पढ़ाई कर पाओगे। और अगर वो कर लोगे तो उससे क्या होगा कि तुम्हारा जो पढ़ाई का जो रूटीन है वो थोड़ा बेहतर हो जाएगा और तुम ज़्यादा टाइम डिवोट कर पाओगे। क्योंकि इवनिंग में डिस्टर्बेंस बहुत होते हैं, घर में भी आपके काफ़ी मतलब स्नैक्स हो रहा होता है, बात हो रही होती है, तो उस समय आप उतना पढ़ाई नहीं कर पाते हो। ठीक, क्या करना है आपको इवनिंग और नाइट के लिए मैं बता रहा हूँ, तो करना क्या है आपको मैं वो बता दे रहा हूँ। टाइम और चीज़ें आप अपने हिसाब से मैनेज कर लीजिएगा। अगर आप इस शेड्यूल को बना रहे हैं तो कमेंट सेक्शन में अपना शेड्यूल मुझे बताइएगा कि आपने अपना शेड्यूल क्या बनाया हुआ है। I will check that and अगर उसमें कुछ मुझे मॉडिफिकेशन लगेंगे तो मैं उसे जरूर बताऊंगा। तो देखिए आपको क्या करना है, इवनिंग और नाइट के लिए दो सब्जेक्ट्स आपके बचते हैं, एक है आपका मैथ्स और एक है आपका इंग्लिश। ठीक है, रीजनिंग नहीं अभी बताया, मैं बता दूंगा कैसे कब करना है उसके बारे में भी। फिलहाल आप मैथ्स और इंग्लिश की प्रैक्टिस को आप ध्यान रखिए।
इसके लिए आप दो से तीन घंटा दे दीजिए, इसके लिए आप दो से तीन घंटा दे दीजिए, प्रॉपर इसको आपको देना है, ठीक। अब आपको इसके लिए क्या सोर्सेज इस्तेमाल करने हैं, इसके लिए आपको किरण या फिर आर वाई पी दोनों में से कोई भी एक किताब ले लीजिए। किरण की 9500 प्लस आ गई है और आर वाई पी की 7300 प्लस आती है, दोनों में से कोई भी एक किताब जो तुमको ठीक लगे आप ले लो, ठीक। उससे आपको डेली करीब टारगेट करिए कि हमें डेली 100 टू 150 क्वेश्चंस करने हैं आपके मैथ्स के, तभी आपका मैथ्स में स्ट्रांग हाथ बनेगा। आप में से बहुत सारे लोगों के मैसेज आते हैं कि सर मैथ्स में मतलब कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा, मैथ्स वीक है, आपकी स्पीड नहीं आ रही। वो सब चीज़ें आपकी तभी आएंगी जब आप प्रैक्टिस बहुत करोगे। Maths is all about practice. आपका जो ट्वेल्थ, आपका जो CHSL का जो पेपर है या cgl का जो पेपर है, इसमें जो मैथ्स पूछी जा रही है वो आईआईटी लेवल की नहीं है। आईआईटी का जो पेपर होता था मैथ्स में, उसमें हमें इंटेलिजेंस चाहिए होता था, अच्छे क्वेश्चन होते थे। यहाँ क्वेश्चन है एप्टीट्यूड के क्वेश्चन है जिन्हें आप कर सकते हो, लेकिन आपको कम समय में करना है, तो उसके लिए आपको प्रैक्टिस चाहिए। तो do practice a lot, खूब सारी प्रैक्टिस करिए। जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना ज़्यादा आपका मैथ्स स्ट्रांग होगा। तो दो से तीन घंटा आप मैथ्स को दीजिए। सिमिलरली आप इंग्लिश के लिए कीजिए, दो से तीन घंटा आप इंग्लिश को दीजिए। M B publication, mirror of common errors, S P Bakshi, इन तीन किताबों को आप इस्तेमाल कर सकते हैं। कैसे करना है अभी आगे के वीडियो में मैं इसको बारे में बता दूंगा आपको। तो ये तो हो गया आपका इवनिंग और नाइट शेड्यूल। अगर आपको इस पे कुछ चेंजेस करने हैं आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। कमेंट सेक्शन में आप अपना पूरा शेड्यूल बताइएगा कि आपने इसके हिसाब से क्या शेड्यूल प्लान किया है और आप कब कब क्या करने वाले हो, ठीक है। चलिए अब आपने इतना कर लिया। अब देखिए आपको एक शेड्यूल कराना है, बनाना है बिफोर बेड शेड्यूल, यानी कि बेड में जाने से पहले आपका क्या शेड्यूल होना चाहिए, तो उसको जरा ध्यान दीजिए। आप उसके लिए आपको एक चीज मैंने आपको बताई थी, वोकैबुलरी और जीएस आपने सुबह पढ़े थे। आपको बिफोर बेड आपको वही वोकैबुलरी और अगर पॉसिबल है तो जीएस, इसी वोकैबुलरी के जो रिवीजन है इसको आपको यहां पर भी करना पड़ेगा। समझ में आ रही बात? ये जो वोकैबुलरी आपने पढ़ी है इसी को वोकैबुलरी रिवीजन आप यहां पर करिए, आधे घंटे में आपका ये रिवीजन हो जाएगा। सुबह एक घंटा लगा था पढ़ने में, इस बार आधे घंटे में हो जाएगा। और इतना करके सो जाइए। ये बिफोर बेड मतलब ये वाला है कि जब आप, जैसे आपने पढ़ाई ओवर कर ली, उसके बाद आपकी आदत होती है बेड पे जाके कुछ मोबाइल वोबाइल चलाने की, तो एक टाइम ऐसा आता है जब आप मोबाइल चला के थक चुके होते हो और आप रख देते हो और आप कहते हो अब जा रहा हूँ सोने। तो वो जब मोबाइल रखने के बाद वाली जो बात है उस टाइम आपको ये करना है। समझ में आई बात? ये आपको और कभी नहीं करना। ऐसा नहीं है कि मतलब मैं, मैं रिवाइज कर लिया उसके बाद जो है मैंने आराम से पबजी खेल रहा हूँ, उसके दो तीन घंटे बाद सो रहा हूँ। नहीं, ये तरीका गलत है। आपको कॉम्पिटिटिव एग्जाम निकालने के लिए डिसिप्लिन रहना पड़ेगा, अपने आप पर बहुत कंट्रोल रखना पड़ेगा, तभी आपका कॉम्पिटिटिव एग्जाम निकलेगा, ठीक है। तो आप ये जो सुबह वोकैबुलरी रिवाइज की थी उसी को आप फिर से रिवाइज कर लीजिए कि सुबह जो मैंने पढ़ा था उसको एक बार फिर से हम पढ़ लेंगे, ठीक। तो ये आपको कर लेना है। इसके अलावा अगली बात आपकी करते हैं कि अब हमें क्या करना है। ये तो हमने पूरा दिन के शेड्यूल की बात कर ली कि मॉर्निंग में क्या करना है, फिर इवनिंग में क्या करना है, इन सभी चीज़ों के बारे में हमने बात कर ली, ठीक है। तो आपको ये देख लिया, एक बार इनका जरा क्विक रिकैप करते हैं। आपको सबसे पहले क्या करना है, मॉर्निंग में सबसे पहले आपको वोकैबुलरी और जीएस का रिवीजन करना है। आफ्टरनून में आपको यहाँ पे, आफ्टरनून में आप एक उसके बाद न्यूज़पेपर पढ़ना है, उसके बाद आपको मॉक टेस्ट देना है, उसके बाद आपको इवनिंग का शेड्यूल बताया, मैथ्स और इंग्लिश की प्रैक्टिस करनी है, उसके बाद बिफोर बेड में आपको जो सुबह वोकैबुलरी पढ़ी थी उसका रिवीजन हमें कर लेना है। अब बात करें कि आगे हमें क्या करना है, तो इसकी बात होगी आपकी अब वीकली, ठीक है। अब बात मैं बात करूंगा आपकी वीकली प्लान की कि चलिए आपने, आपने एक पर डे का डेली का शेड्यूल बना लिया कि आपको ये ऐसे ऐसे पढ़ना है। अब बात करो वीकली की, हम वीकली प्लान कैसे करें कि वीक वन में हम क्या पढ़ें, वीक टू में हम क्या पढ़ें, वीक थ्री में क्या पढ़ें, वीक फोर में क्या पढ़ें। तो देखिए आपके पास टोटल सात से आठ हफ्ते हैं पूरी तैयारी करने के लिए, ठीक है। और आपको क्या करना होगा, हर वीक का टारगेट सेट कर लिए। If we set target for every week we can cover entire syllabus smart syllabus smartly. यानी कि अगर हम हफ-, हर हफ्ते के लिए टॉपिक्स डिसाइड कर लें कि इस हफ्ते हम ये पढ़ लेंगे, अगले हफ्ते ये पढ़ लेंगे, अगले हफ्ते ये पढ़ लेंगे, तो आप जो है एंटायर सिलेबस को बहुत ही अच्छे तरीके से स्मार्टली कवर कर सकते हैं, ठीक है। तो देखिए आपको क्या करना है, आपको मैं पहले हफ्ते की पहले एक से चार हफ्ते तक की प्लानिंग बताता हूँ। मैथ्स, इंग्लिश, रीजनिंग, जीएस चारों आपके सब्जेक्ट हैं। तो सबसे पहले बात करें अगर मैथ्स की कि मैथ्स के लिए आपको क्या करना है। देखिए मैथ्स में आप अपना टॉपिक डिसाइड कर लो कि आज मुझे कौन सा टॉपिक करना है। फॉर एग्जाम्पल आपने डिसाइड कर लिया कि वीक वन में मुझे नंबर सिस्टम, नंबर सिस्टम, इसके अलावा मान लीजिए मैंने अरिथमेटिक का कोई topic, time and distance and time and work, ये तीन टॉपिक मैंने डिसाइड कर लिए कि मैं ये, अ, पहले हफ्ते में इन्हें ख़त्म करूंगा। तो डेली इनका आप टारगेट करो कि one to hundred to one fifty questions आप सॉल्व करिए। डेली एक टॉपिक उठाइए, उससे क्वेश्चंस को सॉल्व करिए और सारे के सारे सवाल प्रीवियस ईयर बुक से लगा दीजिए, जैसे कि किरण या फिर आरवाईपी से आप इनको ख़त्म करिए। ये आपका पहले से पहले चार हफ्तों के लिए टारगेट होना चाहिए कि जो तीन घंटे, दो तीन घंटे आप मैथ्स को दे रहे हो उसमें आप ये काम जरूर करिए। इतना काम आपको करना है, सौ से डेढ़ सौ क्वेश्चन आपको मैथ्स के लगाने हैं, एक टॉपिक आपको मैथ्स का करना है और सारे के सारे प्रीवियस ईयर सवाल आप मैथ्स के कर लीजिए, ठीक है। ये काम आपको सबसे पहले करना है मैथ्स का, ठीक। क्या करना है आपको, पूरा एक वीक में प्लान करना है कि अब देखो टॉपिक्स मैंने नहीं बताए क्योंकि भाई सबके अपनी अपनी कन्वीनियंस होगी। आपको पहले हफ्ते नंबर सिस्टम पढ़ना है, किसी को कोई परसेंटेज पढ़ना है, किसी को प्रॉफिट लॉस पढ़ना है। आप अपना डिसाइड कर लो मुझे कौन सा टॉपिक पढ़ना है और उस हिसाब से आप पहले हफ्ते की प्लानिंग कर सकते हैं। इसके बाद आप बात करोगे जीएस की, तो जीएस का प्लान क्या करना है आपको। जीएस के लिए देखिए आपको क्या करना है, शायद मैं आपको ब्लॉक कर रहा हूँ, एक सेकंड रुकिए। या अगर हम बात करें जीएस के लिए तो क्या करना है आपको, डिसाइड कर लीजिए कि आपको टॉपिक कौन सा पढ़ना है। Decide a topic for a week like physics, modern history etcetera. जैसे आपने मैथ्स में टॉपिक डिसाइड किया वैसे ही जीएस में भी आप अपने हफ्ते के लिए टॉपिक डिसाइड कर लो कि इस हफ्ते मैं फिजिक्स पढ़ लूंगा, या मैं इस हफ्ते जो है आपका मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ लूँगा। जो भी आपने टॉपिक डिसाइड किया है उस टॉपिक को डिसाइड करिए और उसकी आप लूसेंट से या फिर आपके पास अपने नोट्स हैं उनको पूरी तरीके से रट लीजिए। उस पूरे हफ्ते में सुबह के दो घंटे में खूब अच्छे से रटिए। देखिए बिल्कुल मैं आपको बता रहा हूँ, जीएस वाले टीचर्स एंड जीएस वाले कोर्सेज के साथ के, के पूरे सम्मान के साथ मैं आप सभी से ये कहना चाहूँगा कि जीएस को आप इस तरीके से तैयार करिए कि आपको प्री में इसे जाके करना है। जीएस के लिए अप्रोच आप वही रखिए जो आप स्कूल में अप्रोच रखते थे सोशल साइंस के लिए। स्कूल में जब सोशल साइंस या आपका हिंदी का पेपर होता था तो आप रोज उसे नहीं पढ़ते थे। जिस दिन आप, आपका एग्जाम होता था उसके एक दिन पहले जाते थे और पूरा सोशल साइंस रट के दूसरे दिन लिख के चले आते थे। वही अप्रोच आप यहाँ पे जीएस में रखिए। आप इसे रटिए, जितना ज़्यादा रट सकते हैं उतना ज़्यादा रटिए। उसके बाद प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस सॉल्व करिए, किरण या फिर आरवाईपी या फिर घटना चक्र, जो भी आपके पास किताब है आप उससे सॉल्व करिए। आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करेंगे उसी से आपकी तैयारी अच्छी होगी, ठीक है, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस ही आपको अच्छे से तैयार कराएंगे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, वहीं से आपके सवाल आपको नजर आएंगे, ठीक। अगली बात आपको करनी है रीजनिंग की। तो रीजनिंग को हमने डेली प्लान में छोड़ दिया था, जरा अब इसकी बात कर लेते हैं। तो रीजनिंग के लिए देखिए आपको क्या करना है। रीजनिंग के लिए आपको करना है डोंट प्रैक्टिस इट डेली. आप इसको रोज मत लगाइए, ठीक है। रोज लगाओगे तो आपको रीजनिंग में रोज जरूरत नहीं है, क्योंकि इतनी इसमें रिक्वायरमेंट नहीं है। रीजनिंग को आप बिना डेली करे भी कर सकते हो। आप हफ्ते में दिन डिसाइड कर लीजिए कि आपको दो तीन दिन आपको करना है, तीन दिन आप मैक्सिमम तीन दिन बहुत है, और डेली एक घंटा बहुत रहेगा। आप जब मॉक्स देते हैं तो जैसे मैंने आपको शुरुआत में बताया था कि जब आप मॉक देंगे तो आपके कुछ टॉपिक्स होंगे जिनके क्वेश्चंस आपसे गलत हो रहे होंगे, जैसे एनालॉजी, आपका वेन डायग्राम है, सिलोजिज्म है, जो भी टॉपिक आपका गलत हो रहा है उस टॉपिक के क्वेश्चंस को आप सॉल्व करिए किताब से, जो भी आपके पास किताब है, फॉर एग्जांपल किरण है या आर, आर एस अग्रवाल है या जो भी आपके पास किताब है उससे सॉल्व करिए। तो आप ये करिए काम कि सबसे ज़्यादा रीजनिंग में आपको उन टॉपिक्स को लगाना है जिन्हें आप मॉक्स में गलत करते हैं, ठीक है। बात समझ में आई? एक सेकंड रुकिए, हाँ चलिए अगली बात होती है हमारी इंग्लिश की। तो इंग्लिश के लिए आपको मैंने आपको सुबह वोकैबुलरी का तो बता ही दिया है क्या करना है। वोकैबुलरी का सोर्सेज भी मैंने आपको बता दिए। आप वर्ड पावर मेड इजी से कर सकते हो, आई बटन में पूरी प्लेलिस्ट दी है। आप एस पी बख्शी से कर सकते हो, नीतू सिंह से कर सकते हो और एम बी से कर सकते हो। ये सारे सोर्सेज इनफ हैं। अब देखिए इंग्लिश में आपको क्या करना है। डेली आप एम बी पब्लिकेशन की जो किताब आती है जिसमें प्रीवियस ईयर पेपर्स दिए रहते हैं, उससे आप डेली एक से दो सेट जरूर लगाइए डेली का। आप टारगेट करके चलो कि एग्जाम से पहले पहले आप उसे एक या दो बार तो खत्म कर ही लो, एक से डेढ़ या दो बार खत्म कर लो तो भी बहुत होगा, ठीक। तो आप इसको टारगेट करके चलो और एक से दो सेट आप मिरर ऑफ कॉमन एरर्स अगर आपने नहीं खरीदी है तो मिरर ऑफ कॉमन एरर्स भी खरीद सकते हो। मिरर ऑफ कॉमन एरर्स से आप एक से दो सेट अवश्य लगाइए।
ठीक है, तो आपको दो सेट एमबी से, दो set mirror of common errors से, मिरर ऑफ कॉमन एरर्स में जो पीछे की साइड में 300 सेट दिए हैं जिसमें मिसलेनियस एरर डिटेक्शन के क्वेश्चंस हैं, आप उन्हें सॉल्व करिए। जितना ज़्यादा आप मिरर ऑफ कॉमन एरर्स के क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे उतना ज़्यादा आप, आप उसमें एक्सपर्टीज लेते आएंगे अपने एरर डिटेक्शन के सेक्शन में। और एक टॉपिक आप अपना तैयार कर लीजिए ग्रामर में, जैसे मान लीजिए इस हफ्ते मुझे नाउन और एडजेक्टिव पढ़ना है या नाउन और प्रोनाउन पढ़ना है, उस टॉपिक को मैं नीतू सिंह या फिर आपके अपने नोट्स, मेरे नोट्स जो मैंने बनाए हैं, आप उनसे पढ़ो और उनको उनसे प्रैक्टिस कर लो। तो एक टॉपिक वाइज प्रैक्टिस हो गई, बाकी हमारी मिसलेनियस प्रैक्टिस हो गई। जब तुम एमबी पब्लिकेशन के सेट लगाओगे तो उसमें तुम्हारा पीक्यूआरएस भी सॉल्व हो जाएगा, क्लोज टेस्ट भी हो जाएगा, आपका ईडियम भी हो जाएगा, वोकैबुलरी सब कुछ सॉल्व हो जाएगा आपका। समझ में आ गई बात? तो ये हो गई आपकी वीक वन टू फोर की प्लानिंग कि आपको वीक वन से लेकर वीक फोर तक की प्लानिंग कैसे करनी है। आगे बात करें वीक फाइव से वीक सिक्स तक की प्लानिंग कैसे करनी है, तो इसमें भी सबसे पहले मैथ्स की अगर हम बात करें तो अब क्या कर सकते हो, चूंकि अब हमारे पास एग्जाम पास आता जा रहा है, जैसे जैसे हम एग्जाम पास आएगा हमारे पास, देखिए यहां पर जो मैंने आपको बताया है इसमें मैंने आपके मैथ्स और इंग्लिश में ज्यादा फोकस रखा है, जीएस में थोड़ा कम फोकस किया। लेकिन जैसे जैसे अब आपका एग्जाम पास आ गया, पांचवां और छठा हफ्ता आ गया, यानी एग्जाम बहुत पास में आ चुका है, तो जैसे जैसे एग्जाम आपका पास आएगा आप इंग्लिश मैथ्स का थोड़ा सा समय कम कर सकते हो, आधा घंटा कम कर दो और उसको आप जीएस की तरफ डाइवर्ट कर सकते हो और मैथ्स में एडवांस मैथ्स को आप अच्छे से प्रैक्टिस करते रहिए। ठीक है, तो जो आपने यहां पर टाइम कम किया है, आपने जो जीए मैथ्स का टाइम कम किया है, उसमें आप जीएस में करंट अफेयर्स को देना शुरू करिए। ठीक है, करंट अफेयर्स को आप पढ़िए, क्योंकि करंट अफेयर्स से आपके तीन से चार क्वेश्चंस जीएस में मिलेंगे मिलेंगे, और अगर आपने करंट अफेयर्स के तीन से चार क्वेश्चन सही कर लिए तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, आप सारे क्वेश्चंस को आसानी से कर पाओगे। ठीक है, सारे पोर्शन को आसानी से कर पाओगे। तो करंट अफेयर्स के सेक्शन को आपको जरूर से सॉल्व करना है। एक सेकेंड, या this is better. So current affairs के सेक्शन को आपको <clears throat> पढ़ना है, कैसे पढ़ना है मैंने आपको बताया। अब देखिए <clears throat> करंट अफेयर्स के लिए आपको सोर्सेज क्या होंगे, तो सोर्सेज आप देखिए बहुत सारे ऑनलाइन सोर्सेज हैं, बहुत सारे ऑनलाइन चैनल हैं, आप किसी भी एक सोर्स को पकड़ लीजिए और आप याद रखिए बिल्कुल जनवरी से लेकर आप मार्च तक के करंट अफेयर्स को तो बहुत अच्छे से करिए ही करिए, क्योंकि मार्च में आपका एग्जाम हो रहा था और वो रुक गया और उसके बाद आगे कहानी बढ़ गई है, आपको पता है लॉकडाउन हो गया, तो उतना करंट अफेयर्स तो मुझे करना ही करना है, उसमें तो कोई चारा नहीं है। और दूसरा सवाल जो सबसे ज्यादा मेरे पास आ रहा था कि करंट अफेयर्स हम तैयार कहां तक के करें, तो किस महीने तक के करें, इसका जवाब मेरा ये होगा कि देखिए हालांकि बहुत चांसेस हैं, फेयर चांसेस हैं कि आपके एग्जाम में जो करंट अफेयर पूछे जाएं वो मार्च तक के या फरवरी तक के ही पूछे जाएंगे, लेकिन सवाल ये है हमारे पास कि चूंकि एग्जाम आपका आगे बढ़ा है तो पेपर ज़्यादातर वही बढ़ रहा होगा, लेकिन ये हो सकता है कि पेपर में आपके कुछ ऐसे, क्योंकि आप ऑनलाइन पेपर है तो ऑनलाइन आपको पता है हमें किसी भी ऑनलाइन फाइल में कितने टाइम लगता है चेंज करने में, just control C control V, तो एक क्वेश्चन बनाया उन्होंने चेंज कर देंगे, कोई टाइम नहीं लगेगा। इसलिए आप करंट अफेयर्स को, मेरा सजेशन ये होगा कि आप जुलाई तक के तैयार करके जाएं, क्योंकि पिछले तीन महीने में कुछ खास नया नहीं हुआ है एक्सेप्ट कोविड एंड एक्सेप्ट आत्मनिर्भर भारत। तो इनके अलावा कोई नई चीज़ हुई नहीं है, बहुत ज़्यादा मेजर इवेंट हुए नहीं है। तो करंट अफेयर भी जो पिछले तीन महीने का होगा वो बहुत ज़्यादा वास्ट नहीं हो सकता, क्योंकि कोई भी बड़ी सीरीज़, कोई भी बड़ा इवेंट नहीं हुआ है। <clears throat> छोटे छोटे इवेंट ही हुए हैं, ज़्यादा से ज़्यादा ऐप्स लॉन्च हुए होंगे, इसके अलावा कुछ खास हुआ नहीं है। तो करंट अफेयर्स आप मेरे हिसाब से पिछले मार्च में जब आपने तैयार किया था तो पिछले छह महीने के किए होंगे, तो उसके साथ साथ आप जुलाई के भी करंट अफेयर्स पढ़ लीजिए। और जो ये पांचवा छठा हफ्ता होगा इसमें आप करंट अफेयर्स को बहुत ज़्यादा पढ़िए, क्योंकि मैंने आपसे क्या कहा, जीएस के लिए आपकी अप्रोच होगी स्कूल वाली, यानी कि अगर आपका एग्जाम पास आ रहा है तो आप जीएस ज़्यादा पढ़ेंगे, जितना ज़्यादा जीएस पढ़ोगे उतना ज़्यादा उसे रिटेन कर पाओगे थोड़े दिन तक और एग्जाम में सही कर पाओगे। तो लास्ट के तीन चार जो हफ्ते हैं उसमें आप जीएस को सबसे ज़्यादा पढ़िए, ठीक। <clears throat> इसके अलावा प्रीवियस ईयर एमसीक्यूज को सॉल्व करिए जीएस में, और आप cgl 19 के जितने भी क्वेश्चंस आए हैं उनको एनालाइज करिए और उसके आसपास जितनी भी जीएस हो सकती है उसको जरूर पढ़िए, ठीक है। मैं बार बार कह रहा हूँ cgl 19 के जो पेपर्स हैं वहीं से एग्जाम इन्फ्लुएंस होगा, तो cgl 19 के पेपर्स को जरूर सॉल्व करिए, ठीक है। जीएस में मैंने आप थिंक आई थिंक इनफ जवाब आपको दे दिया। अगर आपका अभी भी कोई सवाल हो तो आप कमेंट में पूछ सकते हो, मैं जवाब दे दूंगा। अगली बात अगर मैं करूं इंग्लिश की, तो इंग्लिश के लिए आपको क्या करना है, अगेन यहाँ पर भी थोड़ा सा समय आप कम कर सकते हो और उसको आप जीएस में डिवोट कर सकते हो। तो अब आपके लिए जीएस का समय बढ़ता जाएगा, आप स्टैटिक पोर्शन भी रिवाइज कर पाओगे, करंट अफेयर्स भी रिवाइज कर पाओगे, और एमबी पब्लिकेशन आप जैसे सॉल्व कर रहे थे वो करते रहिए, मिरर कर रहे थे वो करते रहिए, और बाकी वोकैबुलरी इसमें अच्छे से रिवाइज करते रहिए, ठीक है। जस्ट अ सेकेंड, हाँ, अब रीजनिंग की बात करें तो रीजनिंग में देखिए आपको वही करना है, जो भी टॉपिक्स आपको परेशान कर रहे हैं आप उसी को सॉल्व करते रहिए, लाइक एनालॉजी, लॉजिक और फिगर काउंटिंग वगैरह, ठीक। Now the last but not the least, अब हम बिल्कुल एग्जाम के पास पहुंच चुके हैं। सातवें और आठवें हफ्ते की बात करें <clears throat> तो आपको सिर्फ उन टॉपिक्स का रिवीजन करना है जिनमें आप अभी भी क्वेश्चंस गलत कर रहे हैं, जैसे कि एडवांस मैथ्स का कोई टॉपिक हो गया, अलजेब्रा हो गई, एटसेट्रा एटसेट्रा, ठीक है। जीएस में आपको क्या करना है, अब आपको कंप्लीट रिवीजन ऑफ एमसीक्यूज करिए, अपने रिवाइज नोट्स को रिवाइज करिए और करंट अफेयर्स पे ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करिए आखिरी के हफ्तों में, ठीक है। आखिरी के हफ्तों में आप मॉक्स देना बंद कर सकते हैं, पांचवें छठे हफ्ते तक मॉक्स दीजिए, जो भी प्रोग्रेस है उसे ट्रैक डाउन करिए और उसी को आप उस पर काम करिए। रीजनिंग के लिए अपने नोट्स को रिवाइज करिए, इंग्लिश के लिए भी सातवें और आठवें हफ्ते में रिवीजन करिए और ग्रामर के रिवीजन, अपना वोकेबलरी रिवीजन करिए और ग्रामर का रिवीजन करिए, क्योंकि अब ज़्यादा कुछ बचा नहीं है, हमारे पास एग्जाम आ चुका है।
अब ये हम ये तो मैंने आपको पूरा स्टडी शेड्यूल बता दिया कि कैसे आपको दिन में पढ़ना है और वीकली आपको कैसे पढ़ना है। काफ़ी किताबों के नाम मैंने शुरुआत से लिए हैं, तो उन किताबों के बारे में बता दूं। इंग्लिश की कौन-कौन सी किताब आपको यूज़ करनी है। एमबी पब्लिकेशन की प्रीवियस ईयर पेपर्स इस्तेमाल कर सकते हैं, नीतू सिंह की किताब जो आती है एसपी बख्शी की वो इस्तेमाल, या फिर एसपी बख्शी की इस्तेमाल कर सकते हैं। दोनों में से कौन सी किताब चूज़ करें इसके लिए भी एक वीडियो मैंने बनाया हुआ है, तो आई बटन पे जाके आप देख सकते हो। इसके अलावा वर्ड पावर मेड ईजी की पूरी प्लेलिस्ट मैंने दी हुई है, आई बटन पे क्लिक करके इसे भी आप देख सकते हैं। तो ये सारे वीडियोज़ आप देख पाएंगे। इसके अलावा मिरर ऑफ कॉमन एरर्स से भी आप प्रैक्टिस करिए जो मैंने आपको बताई थी। तो ये किताबें इंग्लिश की हो गई। क्वांट की अगर हम बुक्स की बात करें तो आपको मैंने दो ही किताबें बताई हैं, एक किरण 9500 प्लस और एक R Y P 7300 plus. ये दो बुक्स सफिशिएंट होंगी आपकी तैयारी करने के लिए। और जीएस की अगर हम बात करें तो मैंने आपको लूसेंट और किरण या फिर घटना चक्र या फिर आर वाई पी के एम सी क्यूज़ वाली किताब बताई है, तो इससे आप प्रैक्टिस कर लीजिए और इससे आप याद कर लीजिए, ठीक है। रीजनिंग की बुक्स की बात करें तो रीजनिंग के लिए आप आर एस अग्रवाल की मदद ले सकते हैं या फिर किरण की जो एम सी क्यूज़ किताब आती है वो ले सकते हैं। पूरी किताब सॉल्व नहीं करनी है क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन हैं इसमें, तो वो that will be of no use. आप कुछ क्वेश्चंस को सॉल्व कर लीजिए जितने आपके एग्जाम के लिए जरूरी हैं, ठीक है। सो यहाँ तक तो मैंने आपको पूरे एग्जाम के बारे में जानकारी दे दी कि कैसे आपको तैयार करना है, कैसे आपकी स्ट्रेटेजी होनी चाहिए। अगर आपका अभी भी कोई सवाल है तो आप write down that in comment below, I will reply, I will try to reply that comment in comment for sure. मैं कोशिश करूंगा उसके जवाब देने की। और अगर आप अगले वीडियो में मैं आपको जो, जो भी आपकी रिक्वेस्ट होगी कमेंट सेक्शन में, अगर आप चाहते हैं किसी स्पेशल टॉपिक में वीडियो बनाऊं तो वो मैं आपको अगले वीडियो में प्रोवाइड करूंगा, ठीक है। तो आशा करता हूं जो भी मैंने बताया आप सभी को समझ में आया होगा। And if there is anything left you can obviously write down that in comment section. पूरी सीरीज मैंने आपको बता दी कैसे आपको पढ़ना है, क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए और क्या कुछ आपको फॉलो करना है। Alright, so thank you so much for watching this video. Have a good day ahead. Bye bye, take care and have a good day. Thank you so much.